विकसित भारत संकल्प यात्रा के इस भाणावास गांव के इस शिविर में हमारे बीच में आपके लोक लाडले ऐसे विधायक जो हमेशा अपनी विधानसभा की चिंता करते हैं, और मैं देख रहा हूं ये विधायक ऐसे हैं कि अपनी मांग को मनवाने के लिए उन्होंने अपने पदवेश भी त्याग रखे हैं। ये मित्रों इच्छा शक्ति होती है, अपने आप पर विश्वास होता है, और जिस पर अपने आप पर विश्वास होता है उस पर सारी जनता विश्वास करती है। ऐसे हमारे विधायक शत्रुघ्न गौतम जी, हमारे नसीराबाद के विधायक सम्मानीय रामस्वरूप लांबा जी, मसूदा के विधायक वीरेंद्र जी कानावत साहब, Kekari के पूर्व विधायक गोपाल लाल जी धोबी साहब, प्रधान होनार सिंह जी, प्रधान आशा बागड़ी जी, पूर्व प्रधान भूपेंद्र सिंह जी, रायचंद बागड़ी जी, रिंकू कंवर जी, सत्यनारायण चौधरी जी, रामकिशन गुर्जर जी, अनिल राठी जी, राजवीर भीचर जी, रामेश्वर गोस्वामी जी, हमारे मंडल के अध्यक्ष भाई प्यारेलाल खटीक जी, महेश शर्मा जी, सत्यनारायण गुर्जर जी, सूरज कंवर मीणा जी, विजय प्रताप जी, सरपंच हमारे सभी, हमारे जिला परिषद के सदस्य, पूर्व सदस्य और हमारी सीसी चेयरमैन अजमेर के अध्यक्ष जी, आज मैं इस Kekari में विधानसभा में आने का मौका मिला। सबसे पहले मैं केकड़ाधीश बालाजी महाराज के चरणों में प्रणाम करता हूं। पारेश्वर मंदिर में विराजमान महादेव जी को नमन करता हूं। Kekari पुरा वैभव के दृष्टिकोण से इतिहास में स्थान रखता है। यहाँ के बागेरा नगर का ऐतिहासिक और पौराणिक महत्व भी है। आर्थिक गतिविधियों के लिए उभरते इस क्षेत्र को धागा और तेल मिलों का यहाँ की अर्थव्यवस्था में खास योगदान रहा है। माननीय प्रधानमंत्री जी की सरकार द्वारा संचालित हमारी योजना का लाभ आमजन तक पहुंचाने का यह अभियान है। इस अभियान में आप बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहे हैं। ये एक ऐसी यात्रा है जो भारत को विकसित राष्ट्र बनाने के लिए एक जन आंदोलन का रूप ले लिया है। भाणावास Kekari में आयोजित विकसित भारत संकल्प यात्रा में इस शिविर में आप सभी का मैं स्वागत और अभिनंदन करता हूं। ये किसान की भूमि है, यहाँ का किसान मेहनती किसान है। अरावली के कठोर धरातल में अपने पसीने से इसको सींचता है। हम अपने प्रदेश के किसानों के हित की रक्षा के लिए प्रतिबद्ध हैं। हमने उनके बेहतरीन काम, उनके भविष्य के लिए, उनकी योजनाओं के लिए हमने काम प्रारंभ किया है। मैं आपको बताना चाहता हूं, दो दिन पहले ऊर्जा विभाग की हमने बैठक ली थी। उसमें हमने कहा था कि किसी भी तरह से, क्यों किसान की रबी की फसल आने वाली है, किसी भी तरह से किसान परेशान नहीं हो, इसके लिए उसको बिजली की पूरी व्यवस्था हो और किसान को पूरी बिजली मिले, जिससे कि अपनी फसल को ठीक प्रकार से वो सींच सकता है। किसानों की आय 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 में इजाफा करने के लिए हमारी सरकार प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, किसान क्रेडिट कार्ड, प्राकृतिक खेती को पुरजोर दे रही है। और इन शिविरों के माध्यम से मैं आपसे कहना चाहता हूं कि जो हमारे शिविर हैं, ये किसान, गरीब, मजदूर, महिला, युवा, उनके लिए ये शिविर हैं। मैं आपसे इतना निवेदन करना चाहता हूं कि आज जो Kekari जिले में इन शिविरों के माध्यम से जो लाभ मिला है, वो आपको मैं कहना चाहता हूं। आज इस विकसित भारत संकल्प यात्रा में इस भारत विकसित राष्ट्र बनाने के लिए एक जन आंदोलन का रूप इसने ले लिया है। अजमेर में विकसित भारत संकल्प यात्रा उत्साह के साथ चल रही है। यह Kekari हमारा, इसमें तिरानवे शिविर करीब लग चुके हैं। तिरानवे शिविर में करीब सवा लाख से अधिक लोगों ने इसमें हिस्सा लिया है। करीब तैतालीस हजार लोगों को स्वास्थ्य कैंप में लाभ मिला है। चौंतीस हजार लोगों की टीबी की जांच इसमें हुई है। मेरा भारत स्वयं सेवक में सात हजार पंजीकरण हुए हैं और उज्ज्वला योजना में साढ़े पांच हजार कनेक्शन इसमें शिविरों के माध्यम से दिए गए हैं।
मैं आपसे राजस्थान की अगर हम बात करें तो राजस्थान के अंदर विकसित भारत संकल्प शिविरों के माध्यम से 7,926 स्थानों पर यह यात्रा हमारी गई है। इसमें एक करोड़ उन्नीस लाख लोगों को इसमें फायदा मिला है। हमारे शिविरों में तीन लाख पचानवे हजार से अधिक किसान क्रेडिट कार्ड बने हैं। इस किसान क्रेडिट कार्ड के बारे में मैं आपको बताना चाहता हूं कि माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा जिन योजनाओं का लाभ किसान को दिया जा रहा है उसमें किसान क्रेडिट कार्ड भी है, इसमें किसान सम्मान निधि भी है। इस किसान सम्मान निधि में मैं आपको बताना चाहता हूं कि जिस तरह से हमारे प्रधानमंत्री जी ने किसानों को उस किसान सम्मान निधि देने का काम किया है, पिछली सरकार जिसमें किसी के पिताजी का देहावसान हो जाता था, उसके दो, तीन या चार बेटे होते थे, उनका नामांतरण खुलता था, लेकिन उसकी सूची केंद्र को नहीं जाती थी। अरे भाई, पैसा देने वाला केंद्र की सरकार है, मोदी जी दे रहे हैं, आपको सूची भेजने में कहां दिक्कत है? मैं आपको बताना चाहता हूं, इन शिविरों के माध्यम से उन किसानों का नाम जुड़ करके जाएगा और किसान सम्मान निधि का फायदा उनको भी मिलने वाला है। यही नहीं, हमारी पीएम उज्ज्वला योजना में पहले स्थान पर हम हैं। इन शिविरों के माध्यम से स्वास्थ्य कैंपों में कई में हम पहले नंबर पे हैं। मैं आपसे इतना कहना चाहता हूं कि हमारी सरकार को एक महीने भी बने नहीं हुआ है, लेकिन जो हमने वायदे किए थे, जो संकल्प हमने लिए थे, उन संकल्पों को करने के लिए हमारी ये राजस्थान की सरकार संकल्पित है। क्योंकि आपने देखा होगा, सबसे पहले हमने उज्ज्वला योजना में हमने कहा था कि हम गैस सिलेंडर साढ़े चार सौ रुपए में देंगे, और मित्रों हमने करके दिखा दिया, एक जनवरी से साढ़े चार सौ रुपए में, चार सौ पचास रुपए में हम गैस सिलेंडर देने का काम कर रहे हैं। यह फायदा तिहत्तर लाख परिवारों को मिलने वाला है, तिहत्तर लाख लोगों को इसमें फायदा मिलने वाला है। ये हमारी सरकार ने किया है। यही नहीं, हम आपको कहना चाहते हैं, ये कहते हैं कि योजना बदल रहे, हम योजना हम नहीं बदल रहे, योजना बदलने का काम कांग्रेस सरकार ने किया है। हमारे अटल केंद्र थे, उनको राजीव केंद्र, राजीव गांधी केंद्र बना दिया। हमारी जो अन्नपूर्णा योजना थी उसको इंदिरा गांधी रसोई योजना बना दिया। हमने उसमें जोड़ने का काम किया है। इनके घोटाले की भी जांच होगी, जिस तरह से इन्होंने घोटाले किए हैं, जितना भोजन किया किसी ने नहीं किया, लेकिन इन्होंने संख्या उतनी लिख दी। अरे ऐसा थोड़ी होता है कि एक दिन में इतने ही, हमेशा एक महीने तक वो दो सौ लोग ही उस रसोई में आएंगे। दो सौ लोगों से कभी ज्यादा भी हो सकते हैं, कम हो सकते हैं, लेकिन दो सौ लोगों तक भोजन करा सकते हैं। तो इन्होंने दो सौ लोग ही हर दिन लिख दिए। इस तरह का घोटाला इन्होंने किया है। हमने श्री अन्नपूर्णा रसोई का नाम दिया है और उसमें ये साढ़े चार सौ ग्राम देते थे, हमने छह सौ ग्राम देने का काम किया है, जिससे उसका पेट भर पाए, ठीक तरह से उसकी उदर पूर्ति हो पाए। यही नहीं मित्रों, हमने उसमें कहा है कि उसको खींचड़ा भी मिले, बाजरे का रोटी भी मिले, मक्के की रोटी भी मिले, रागी की रोटी भी मिले, उनको ठीक प्रकार से उसका भोजन मिले। लेकिन हमने रेट उतनी रखी है और हमने साढ़े चार सौ ग्राम से छह सौ ग्राम और श्री अन्न श्री अन्नपूर्णा रसोई में ये भोजन प्रारंभ हमने किया है। मित्रों, यही नहीं, हमने कहा था इस सरकार ने युवाओं के साथ धोखा किया है, इन्होंने युवाओं के साथ कुठाराघात किया है। हमने कहा था कि हम एसआईटी गठित करेंगे, हमने सबसे पहले एसआईटी गठित करने का काम किया और उन्होंने काम प्रारंभ कर दिया। जो उन्होंने नकल करी थी, जिन्होंने नकल करवाई थी, जिन्होंने नकल की छूट दी थी, जिन्होंने नकल को व्यापार माना था, वो वो धीरे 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 वो शिकंजे में आ रहे हैं। और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, किसी कीमत पर उनको छोड़ा नहीं जाएगा, वो सलाखों के पीछे होंगे। यही नहीं, राजस्थान के अंदर आए दिन कभी जिक्र कर रहे थे खनन माफिया, कभी भू माफिया, कभी गैंगस्टर आते थे, इस राजस्थान में अशांति फैलाते थे। हमने कहा कि आते ही हम टास्क फोर्स का निर्माण करेंगे। हमने टास्क फोर्स को बनाया और हमारी टास्क फोर्स ने भी काम स्टार्ट कर दिया है। उन मवालिया गुंडों को गिरफ्तार करने का काम कर दिया है, उनको चिन्हित करने का काम कर दिया है। अरे भाई, ये शक्ति और भक्ति की धरती है राजस्थान, ये कभी गुंडों की धरती नहीं रही, माफियाओं की नहीं रही। हम कहना चाहते हैं किसी तरह का माफिया राज राजस्थान के अंदर बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और मैं आपसे कहना चाहता हूं, ये खनन माफिया, भू माफिया किसी भी तरह से नहीं कर पाएंगे। इनका जब शिकंजा कसेगा और जिस तरह से इनके साथ कार्रवाई होगी, यही कार्रवाई नहीं होगी, उनको तो कार्रवाई होगी, लेकिन जो उसकी सिफारिश करने वाला है उसके बारे में भी विचार किया जाएगा कि इन, इनकी सिफारिश किस तरह से कर रहा है। मित्रों, मैं आपको बताना चाहता हूं, हमारी सरकार गरीब कल्याण, किसान, युवा, महिला, इनके लिए कटिबद्ध है। हम महिला सुरक्षा के लिए, युवाओं के रोजगार के लिए, किसान के सम्मान के लिए, किसान की उन्नति के लिए ये हमारी सरकार पूरी तरह से कटिबद्ध है और आगे हम इसमें काम ले रहे हैं। हमने कहा है कि भ्रष्टाचार जीरो टॉलरेंस पर रहेगा, चाहे वो संस्थागत भ्रष्टाचार हो, चाहे किसी भी तरह का भ्रष्टाचार हो, ये राजस्थान की सरकार भ्रष्टाचार को जड़ से उखाड़ फेंकने का काम करेगी। उन भ्रष्टाचारियों को छोड़ा नहीं जाएगा। मैंने देखा है, अभी आपके सामने लिस्ट आएगी एक दो दिन में। मैंने देखा है जो एसीबी में पकड़े गए, बड़े बड़े लोग पकड़े गए, कांग्रेस सरकार ने उन सभी फाइलों को दाब रखा है, एक भी को नहीं बख्शा जाएगा। जैसा उन्होंने किया है उनको उसका परिणाम मिलेगा। यही नहीं, मैं आप लोगों से भी मैं निवेदन करना चाहता हूं मित्रों, इन शिविरों के माध्यम से यह माननीय नरेंद्र मोदी जी ने जिन शिविरों के माध्यम से जो किया है और जो माननीय प्रधानमंत्री जी करना चाहते हैं, हमारे विकसित भारत संकल्प यात्रा के जो शिविर हैं, इसमें मैं आपसे भी निवेदन करना चाहता हूं, आपके पड़ोस में, आपके गांव में, आपके मोहल्ले में अगर कोई भी पात्र ऐसा व्यक्ति है जिसको इस सुविधा का लाभ मिलना चाहिए, उस योजना का लाभ मिलना चाहिए, आप भी एक देश के और प्रदेश के सच्चे नागरिक होने के नाते हम सबका कर्तव्य बनता है कि उसको उस योजना का लाभ मिले, उस योजना का लाभ उठाए। मैं आज देख रहा हूं, एक बहन को चेक दिया था, उनके पति की मृत्यु हो गई थी, किसी ने कराया होगा, प्रधानमंत्री बीमा योजना में दो लाख रुपए चेक दिया है उनको। उनकी आत्मा कितनी तृप्त होंगी, उन्हें कभी सोचा भी नहीं होगा कि मेरे को दो लाख रुपए का चेक मिलेगा। लेकिन ऐसे जिनको आवश्यकता होती है, उनको जो पात्र होते हैं, उनको उस योजना का लाभ मिलना चाहिए। मैं धन्यवाद देना चाहता हूं राजीविका की हमारी बहन है, लगातार मैं गया, मैं जैसलमेर में गया, उन्होंने साठ कर, साठ करोड़ का चेक देने का काम किया, यहां भी सात करोड़ का चेक देने का काम किया है। वो महिलाएं आत्मनिर्भर बन रही हैं। मैंने पूछा था बहन जी कितना कमा लेती हैं, उन्होंने कहा कि महीने में दस हजार, बारह हजार, अगर ज्यादा बिक्री हो जाती है तो पंद्रह और बीस हजार कमा लेते हैं। हमारी बहनें आत्मनिर्भर बनेंगी। मैं आपसे यही कहना चाहता हूं मित्रों, हमारे गांव में, मोहल्ले में जो भी ऐसे व्यक्ति हों जिनको इस सुविधाओं का लाभ मिले, हमारा भी है कि हम दिलाएं। मैं आपसे इतना ही कहना चाहता हूं मित्रों, कहते हैं ना कि मोदी जी जो कहते हैं वो करते हैं और करते हैं वो ही कर, कहते हैं। मैं आपसे यही कहना चाहता हूं, विश्वास है, क्योंकि माननीय हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी जो कहते हैं वही करते हैं। मोदी है तो मुमकिन है, मोदी है तो मुमकिन है। मैं यही आपसे निवेदन करना चाहता हूं, राजस्थान में आपने जिस बड़े बहुमत के साथ सरकार बनाई है, यह डबल इंजन की सरकार है। मैं शत्रुघ्न जी से कहना चाहता हूं, मैं हमारे रामस्वरूप जी और हमारे वीरेंद्र जी को कहना चाहता हूं, आप योजना बनाइए। हमने एक डिपार्टमेंट की ठीक प्रकार से समीक्षा की है, हम हर डिपार्टमेंट की समीक्षा करने वाले हैं। हम आपको विश्वास दिलाते हैं, एक बिजली विभाग में ही इन्होंने पिचासी हजार करोड़ रुपए का घाटा दे रखा है।
प्रदेश को आर्थिक दृष्टि से इन्होंने खोखला कर दिया है, लेकिन हम आपको विश्वास दिलाते हैं, राजस्थान की धरती पर एक भी ऐसा कार्य नहीं होगा जो हमारे विधायक कहें और वो काम नहीं हो। आपने जो जनता ने विकास की अपेक्षा हमसे की है, हमने जो संकल्प पत्र आपके सामने रखा है, उस संकल्प पत्र को भी पूरा करेंगे और आपके विश्वास को भी पूरा करेंगे। मैं आपको ये विश्वास दिलाता हूं। मित्रों, आप, मुझे पता है सरतुदन जी बता रहे थे कि एक बजे आप आ गए, लेकिन हम कार्यक्रम में लगातार लेट होते चले गए। हम आए इतनी लेट तक भी आपने इतनी बड़ी संख्या में आए। मैं आप सभी को नमन करता हूं, प्रणाम करता हूं और धन्यवाद भी देता हूं कि बहुत बड़ी संख्या में हमारी मैं सभी बुजुर्ग माता बहनें युवा साथी पधारे। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत साधुवाद। जय हिंद, जय भारत।